Hello and welcome to the studio members. Tata power को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। ट्रेड एग्जीक्यूशन से पहले इस स्टॉक को हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था और टाटा पावर को आज काफ़ी लोगों ने ट्रेड किया था। लाइक एस्प्रेसो ने भी इसको वन पी एम के बाद लगभग वन या ट्वेल्व पी एम के बाद इसको रिकमेंड किया था ट्रेड करने के लिए। <laughs> बट आई हम लोगों के पास टाटा पावर मॉर्निंग में ही अवेलेबल था और मॉर्निंग से ही हम इसको ट्रेड करने के लिए सर्च कर रहे थे, ढूंढ रहे थे इसके अंदर पोजिशंस। देखिए कुछ एक पॉइंट्स हैं, लाइक एक ये वाला पॉइंट, एक ये पॉइंट और एक ये, ये एक जोन बना देती हैं पूरी पूरी एक रेंज थी ये जो डाउन साइड की आप रेंज देख रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑर्डर्स हमारे पेंडिंग पड़े हुए थे, बहुत सारे ऑर्डर्स हमारे पेंडिंग पड़े हुए थे। ये एक सप्लाई जोन है। प्राइस आज क्या क्या है, इसी रेंज से डाउन साइड की तरफ गिर करके और इसी रेंज से अप साइड की तरफ चला गया और एक बहुत बड़ा बाउंस इसके अंदर देखने को मिला था। ऑर्डर्स बुक करने को प्रॉफिट हम इस रेंज पर भी बुक कर सकते थे जो रेंज अभी हमने मार्क की, बट कंफर्मेशन जो हमको मिली थी वो इस वाले पॉइंट पर मिली थी। सो, कम कम करते हुए एक काफ़ी अच्छा और एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमको इसके अंदर बुक हमने किया था। हायर टाइम फ्रेम पर जब आप देखेंगे तो प्रीवियस डे का जो हाई था हमारा और प्रीवियस काफ़ी दिनों के हाइस को कल की रेंज ने ब्रेक किया था और आज की रेंज को, कल की रेंज को आज मार्केट ने ब्रेक किया था, जिस वजह से इसके अंदर अप साइड की मूवमेंट इतनी स्पीड से आई थी। Okay, and position book open कर लेते हैं जल्दी से। ओके, एस्प्रेसो सॉरी लॉगिन करते हैं। Okay, and password and IDs put up करते हैं इसके अंदर, one and log in. Okay, successful. Order book open करते हैं सबसे पहले। परफेक्ट। यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऑर्डर्स लगे हुए। मॉर्निंग में फोर थाउजेंड क्वांटिटीज़ का एक ऑर्डर लगा था जिसके अंदर हमारा स्टॉप लॉस चला गया था, लगभग टू थाउजेंड प्लस के हमारा लॉस हुआ था मॉर्निंग में ही। एंड एक ये वाला लास्ट ऑर्डर हमने लगाया था थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड कुछ क्वांटिटीज़ थी हमारी, जिसका अंत हमारा प्रॉफिट बुक किया था। एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट, ठीक है। हंड्रेड क्वांटिटीज़ का जो अपना ऑर्डर लगा था इसके अंदर भी कुछ इशू हो गया था क्वांटिटीज़ का, एंड हाँ हंड्रेड क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया था हमारा, तो जिसमें हम पाँच पैसे लेकर के बाहर निकल गए थे। पोजीशन बुक ओपन करेंगे। परफेक्ट। ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट था इलेवन थाउजेंड प्लस के आसपास का प्रॉफिट है। रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट, इलेवन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट है और मॉर्निंग में जो टू थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ था वो भी रिकवर हो गया था इसके अंदर। तो बाईस सौ रुपये के आसपास का लॉस था एंड थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट हमारा मेन ट्रेड के अंदर एग्जीक्यूट हुआ था, जिसमें सिर्फ टू थाउजेंड माइनस हो गया था। ओके, सो एक डिसेंट सा प्रॉफिट, एक अच्छा सा ट्रेड, और इतने दिन की sideways market ने आज हमको मूव दिया और एक अच्छा मूव हम लोग कैच कर पाए। सो charts के ऊपर चलते हैं और इसको वन बाय वन देखेंगे, हायर टाइम फ्रेम और लोअर टाइम फ्रेम में बहुत अच्छी तरह से समझेंगे इसको आज। और हायर लोअर टाइम फ्रेम पर समझने के अलावा आज एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करेंगे हम लोग कि कुछ एक गलतियां होती हैं जो कि एक intraday ट्रेडर हमेशा से करता है।
कुछ ऐसे पांच पॉइंट्स नोट आउट करके हमने रखे हुए हैं, सो उसको भी डिस्कशन करेंगे कि कौन कौन से ऐसी गलतियां हैं जिसको कि अगर हम अवॉइड कर दें तो लॉसेज होने के चांसेस हमारे कम हो जाएंगे और लॉस होने के चांसेस कम होंगे, इसी वजह से मेरे प्रॉफिट के रेशियोज़ बढ़ेंगे। ओके, सो सबसे मेन टॉपिक हमारा आज के क्या रहेंगे कि टाटा पावर्स को हम लोग एनालाइज करेंगे और उन छोटे छोटे टॉपिक्स पर ज़रूर नज़र डालेंगे जो कि मेरी साइकोलॉजी को काफ़ी हद तक जिन्होंने मदद की थी डेवलप करने में, और जब भी हम एक ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं तो उनसे हमें काफ़ी मदद मिलती है। ओके, देखिए जितनी भी हमारी रेंजेस हैं इन सभी को हम कर देते हैं डिलीट। हमने टाटा पावर को शॉर्ट ही क्यों किया था इसके ऊपर भी हम एक बार नज़र डालेंगे, एंड बाई करने का मेरा व्यू क्यों नहीं था। सबसे पहले काम करेंगे, जितनी भी रेंजेस हमारी इन सबको हम डिलीट कर देते हैं। हायर time frame के प्राइस एनालिसिस को हमेशा हमसे हम बोलते हैं कि इसको समझ लेना बहुत ज़रूरी होता है। जब आप हायर time frame पर प्राइस को रीड कर रहे होते हैं तो वहाँ पर किसी ना किसी एक सपोर्ट जोन की अगर आपको हेल्प मिल जाती है, लाइक कि हायर time frame पर रीडिंग के साथ जिसका हम सपोर्ट लेते हैं वो मेरी वॉल्यूम्स होती है। मेरा फिक्स्ड है कि हम वॉल्यूम का ही अच्छे से अच्छी तरह से यूज़ करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, जैसे हम हायर time frame की वॉल्यूम्स को ओपन कर लें, यहाँ पर देखिए क्या होता है कि कंफर्म कैंडल trading strategy से अभी तो लगभग कई सारे वीडियोस हम उसके ऊपर बना चुके हैं कि कंफर्म कैंडल स्ट्रेटजी से हम काम किस तरह से करते हैं। यहाँ पर भी हमको क्या मिला है, वॉल्यूम्स के ज़रिए हमें ये समझ में आ रहा है कि प्राइस को अगर हम शॉर्ट करते हैं, अगर हम शॉर्ट करते हैं तो एक अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमको अचीव हो सकता है और अच्छा मूवमेंट हमें मिल सकता है। अब यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स को देख करके आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा, लाइक अगर हम इसको एक स्टार्टिंग पॉइंट मान लेते हैं, ये मेरा फेजिंग जोन है, ये वाला फिफ्टींथ ऑफ नवंबर। अभी फेजिंग जोन वगैरह क्या इसके ऊपर डिस्कशन हम नहीं करेंगे। लाइक इसके बाद से आप देख लीजिए, इस जोन के क्रिएट हो जाने के बाद से वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं और ये जो सेलिंग्स की वॉल्यूम आई थी, ये वाली एक जो वॉल्यूम आई थी, प्राइस ने अभी तक इस जोन को अप साइड की तरफ ब्रेक नहीं किया है। लाइक थर्टीन्थ ऑफ नवंबर की वॉल्यूम ने किस वॉल्यूम को ब्रेक किया था हमारी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर की वॉल्यूम को, और अभी तक ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर की वॉल्यूम को किसी भी बायर्स की वॉल्यूम ने ब्रेक नहीं किया है। हमें ओवरऑल जो यहाँ पर समझ में आ रहा है, यहाँ पर हमें सेलर्स ही नज़र आ रहे हैं। और अभी हम जो आपसे बात कर रहे थे कि कई सारे ऑर्डर्स पेंडिंग पड़े हुए थे, तो एक सिचुएशंस होती हैं, कई सारी फॉर्मेशंस होती हैं और डाटा को रीड करके हमें ये देखना पड़ता है कि बाई साइड में ट्रेडर्स के ऑर्डर्स पेंडिंग पड़े हुए हैं या फिर डाउन साइड में। छोटी छोटी टेक्निक्स का भी इसके अंदर यूज़ किया जाता है, उन टेक्निक्स को अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर देखिए क्या हुआ था, प्राइस वॉल्यूम्स को ऑफ कर लेते हैं। प्राइस जब हमारा अप से डाउन साइड की तरफ गिरा था, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, और डाउन साइड की तरफ गिर जाने के बाद में आप देखिए इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ साइडवेज मूव ही शो हुई है।
और एक साइडवेज मूव लग जाने के बाद में इसको हम लेकर गए हाई पर लेकर गए और हाई पर जब छोड़ दिया तो हम देख पा रहे हैं यहाँ पर एक थर्टीन ऑफ दिसंबर की कैंडल है जिसने हाई लगाया था। देखिए काफ़ी सारी मेहनत लगती है इसको एनालाइज करने में, आप लोगों के साथ शेयर करने में। तो वीडियोस को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, ओके। एंड बहुत अच्छी तरह से समझने की कोशिश कीजिए इसको। अगर आप भीड़ भाड़ के इलाके में बैठे हैं, कुछ शोर शराबा है, तो शांति से इसको समझने समझने की कोशिश कीजिएगा। भीड़ भाड़ में आप सुनोगे तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आपका माइंड डाइवर्ट होगा। तो आप इसको वॉच लिस्ट में ऐड करके छोड़ दीजिए वीडियो को, आप बाद में देखिएगा, ओके। आगे बढ़ते हैं। अब थर्टीन ऑफ दिसंबर की ये जो कैंडल हो गई हमारी, इसने एक हाई लगाया था, यहाँ तक पूरा प्राइस हमारा साइडवेज पड़ा रहा। अभी साइडवेज मूव के बाद में प्राइस देखिए हमारा नीचे की दिशा तक आया, इस जोन तक, ओके। ये वाला जो एरिया हमारा फॉर्म हुआ है, ये एक इंपॉर्टेंट एरिया बन गया, ये वाला जोन, ओके। अब प्राइस ने डाउन से अप साइड की तरफ जाते हुए में, जैसे प्राइस किस तरह से अप साइड की तरफ जाएगा काफ़ी बार हम आपको बता चुके हैं, हाइज लूज हाइज लूज, हमेशा ये अपने हाइज को ब्रेक करते हुए, रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए अपसाइड की तरफ जाता है। प्राइस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अपसाइड की तरफ गया है, यानी कि यहाँ पर जितने भी रेजिस्टेंस फॉर्म हुए होंगे वो मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट जोन बन जाएंगे। ये सभी लोगों को मालूम है, कोई बहुत मिस्टीरियस चीज़ नहीं है कि support become resistance, resistance become support, but इनका यूज़ कैसे करना है बहुत कम लोगों को मालूम होता है। बहुत कम लोगों को मालूम होता है, उन्हीं को मालूम होता है कि जिनको ज़्यादा एक्सपीरियंस है। हम भी अपने आप को उस कैटेगरी में नहीं रखेंगे कि हमें हमारे पास ज़्यादा एक्सपीरियंस है, हम लेने की कोशिश कर रहे हैं। कॉन्टीन्यूस आप किसी भी एक सिस्टम को फॉलो करते रहोगे तो आपके पास एक्सपीरियंस चलता चला जाएगा, आपके पास एक्सपीरियंस आता रहेगा। लेकिन आपने दो दिन किसी सिस्टम पर काम किया, दो दिन किसी सिस्टम पर काम किया, अगले एक हफ्ते के बाद में आप किसी और सिस्टम के ऊपर काम करो, तो जिससे क्या होगा ना कि आपका तो एक सिस्टम ही फिक्स नहीं है, तो आप एक्सपीरियंस कैसे होल्ड करोगे। एक सिस्टम के ऊपर प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब यहाँ पर जैसे ये रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं, अब कौन सा ऐसा रेजिस्टेंस पॉइंट है, यहाँ पर हम लोग इतना डीपली डिस्कशन हम नहीं करेंगे, सिर्फ आप इतना ध्यान रखिए क्योंकि जो सबसे इंपॉर्टेंट मेरी कैंडल निकल के आ रही है वो है फोर्टीन ऑफ दिसंबर की कैंडल, because fourteen of दिसंबर के बाद से आपका प्राइस डाउन साइड की तरफ आया था और एक स्विंग को ब्रेक करता हुआ इस फोर्टीन ऑफ दिसंबर की कैंडल की लोस को ब्रेक करता हुआ प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर गया। तो ओवरऑल जो यहाँ पर प्राइस हमारे लिए आया है वो two two five point five zero का है। अब ये एक हमारी इंपॉर्टेंट कैंडल निकल करके आ गई। हायर टाइम फ्रेम पर हमें क्या क्लियर हुआ कि एक जो कि सपोर्ट पॉइंट्स थे रेजिस्टेंस से टकरा करके आपका प्राइस नीचे की दिशा में आया है, ओके। एंड इस एक जोन पर हमें अवेयर रहने की ज़रूरत थी। यहाँ पर हमने इन वाले पॉइंट से ये चीज़ समझने की और जानने की कोशिश की। अब यहाँ से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ चलता चला आ रहा है, प्राइस मेरा अप जा रहा है और हम इसके अंदर सेलिंग्स क्यों कर रहे हैं? प्राइस क्योंकि अप साइड की तरफ चला गया है। अप साइड की तरफ मतलब सिर्फ आज के मूव्स को देख करके हम इसको अप साइड का नहीं बोल रहे हैं। ओवरऑल जो हम देखते हैं कि एक लोस के बाद में प्राइस सीधे अपने हाइस को ही ब्रेक करता चला आ रहा है और यहाँ से हमने क्यों इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग करने की कोशिश की, बिकॉज ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है।
हमारी फोर्टीन ऑफ दिसंबर की कैंडल एक रेजिस्टेंस है। यहाँ से अगर प्राइस टकराएगा तो बहुत ज़्यादा चांस है कि प्राइस में डाउन साइड की तरफ के मूवमेंट आपको देखने को मिल सकते हैं थोड़े बहुत। एंड अब बारी आ जाती है सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर। हायर टाइम फ्रेम पर आई थिंक क्लियर हुआ होगा। फाइव मिनट्स, ये देखिए, ये कुछ एक पॉइंट्स हैं, ये मेरा इंपॉर्टेंट जोन है। मॉर्निंग में हमने गलती की थी और इसको हम एक्सेप्ट कर रहे हैं। हमें बिल्कुल भी इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए कि ये जो ग्रीन वाली कैंडल अपनी 945 की कैंडल, 945 की कैंडल के नीचे जैसे ही प्राइस निकला था, यहाँ पर हमने यहीं कहीं पर अपनी पोजीशंस ले ली थी और हाइस पर अपने स्टॉप लॉस लगा दिए थे, जो कि बहुत बड़ी मेरी मिस्टेक थी। इसी वजह से आज हमको लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास का लॉस हुआ था, दो हज़ार दो सौ रुपये का, मोटा मोटा दो हज़ार दो सौ रुपये का लॉस था अगर हमको सही से याद है तो। ओके, फिलहाल यहाँ पर ये गलती हुई। आपको करना क्या नहीं है कि जब तक कंफर्मेशंस ना मिल जाए, अगर आप किसी एक कैंडल को मानते हो, मेरी, मेरा कंफर्मेशंस क्या होते हैं कि जब तक मेरी इंपॉर्टेंट रेंज के नीचे क्लोजिंग नहीं हो जाती है तो हम नहीं करते हैं। बट वॉलेटाइल ज़्यादा था स्टॉक। यहाँ पर देखिए क्या किया है मार्केट ने कि अपर रेंज से गिर गया है प्राइस, और हमें ऐसा लग रहा था कि प्राइस वापस से शायद उस रेंज तक ना जाए क्योंकि इतनी स्पीड से नीचे गिरा है। तो प्राइस जैसे ही अप साइड की तरफ ही गया है और इसने दो ग्रीन कैंडल्स में अपने स्विंग्स, स्विंग्स लगा लिए थे, और जैसे इन ग्रीन कैंडल्स का लो ब्रेक हुआ हमने सोचा कि चलिए अच्छा इसके अंदर पोजीशंस ले लेते हैं, वेट नहीं करते हैं ज़्यादा। बट मार्केट ने देखिए क्या किया है, हमारे एग्जैक्ट पोजीशन पर वो रिट्रेस होने के लिए गया। मार्केट आपको सबक सिखा देगी। <laughs> तो यहाँ पर हमने अपनी एंट्री ली थी एंड ये एक स्विंग हाई था। अब जब प्राइस अपने स्विंग्स के नीचे की दिशा में ट्रेवल करने लग गया, हमारा जो एंट्री का जोन बना वो कहीं ना कहीं इस एक पॉइंट पर था, एग्जैक्ट ये था double two five point zero five, ये मेरा एंट्री का पॉइंट बना था। एंड स्टॉप लॉसेस जो हमने लगाए थे, यही मेरे स्टॉप लॉस का point double two five point seven zero, क्योंकि ये मेरा स्विंग हाई था double two five point seven zero. Okay, ये मेरा स्टॉप लॉस के लिए बना था। ओके, तो सिंपल सा सेटअप था। हालांकि मॉर्निंग में स्टॉप लॉस गया, <laughs> स्टॉप लॉस चला गया था, बट अगेन जब हमने इसके अंदर अपनी एंट्री ली थी तो एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमको इसके अंदर अचीव हुआ था। अच्छा, एंट्री और स्टॉप लॉस तो हो गया, एंड अब बारी आती है हमको हमारे टारगेट्स डिफाइन करने की। टारगेट्स हम किस तरह से निकालेंगे कि डाउन साइड में कहीं पर भी हमको देखना होगा एक इंपॉर्टेंट जोन, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट्स। यहाँ पर जो एग्जैक्ट लो लगा था मेरा वो थर्ड ऑफ जनवरी की कैंडल के ट्वेल्व बजकर फिफ्टीन मिनट्स की ये जो कैंडल है इसने एक लो लगाया था। हमारे लिए ये कैंडल एक इंपॉर्टेंट कैंडल हो जाती है। ओके, ये जोन एक इंपॉर्टेंट कैंडल बन जाती है। एंड प्राइस जैसे ही यहाँ पर आता है, यहाँ से सीधे इसके अंदर अप साइड की मूव हो गई और प्राइस मेरा अप साइड में निकल गया। ओके, लो और लो के बाद में इस साइड, तो double two one point zero five ये एक रेंज बन गई। यहाँ से प्राइस के अंदर अप साइड के मूव्स हुए थे, हमने इसको मार्क कर लिया। इसके बाद में जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा हमारी नज़र थी वो था एक ये, ये वाला जोन, और अगेन जो एक स्विंग था हमारा वो ये वाला था।
तो ये जो तीन लाइंस हमने मार्क कर ली हैं, ये मेरे सबसे मतलब अगर यहाँ पर प्राइस आता है तो हमें यहाँ पर अवेयर रहने की ज़रूरत है। अब देखिए प्राइस जैसे ही इस रेंज पर आया था, इसके अंदर मूव्स देखिए कितने बड़े बड़े मूव्स हुए थे। आज की एक बजकर थर्टी फाइव मिनट्स की कैंडल ने सीधे इस ब्रेक को, लाइन को ब्रेक कर दिया। उसके बाद में अगली जो कैंडल बनी वो सीधे हमारी वन फोर्टी की कैंडल पर पहुंच गई, उसने सीधे double two one point five zero की रेंज को ब्रेक कर दिया और अगेन जो थर्ड कैंडल बन गई उसने हमारा सबसे डाउन साइड की तरफ जो सपोर्ट था उसको ब्रेक कर दिया। तो जितने भी टारगेट्स थे सारे के सारे टारगेट्स हमको इसके अंदर मिले थे, बट हमें ये तो नहीं मालूम कि वो कहाँ तक गिरेगा या कहाँ से अपसाइड की तरफ चला जाएगा। बट अब क्यों किसने सभी टारगेट्स अपने फुलफिल कर लिए थे, अब यहाँ से जब ये अप साइड की तरफ जाने लगा तो हमने क्या किया था, ये जो बीच वाली रेंज थी हमारी double two one point five zero, इसको दस पैसे ऊपर ही हमने इसके जितने भी टारगेट्स थे ये सारे के सारे बुक कर लिए थे double two one point six zero के। ओके, यहीं पर हमको हमारे जितने भी टारगेट्स थे हम निकल गए थे यहाँ से। वॉल्यूम्स की अगर कंफर्मेशंस लेते हैं तो वॉल्यूम्स भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कंफर्मेशंस के साथ वॉल्यूम आ रही थी। जब भी आप प्राइस को ट्रेड कर रहे हो वॉल्यूम्स को ज़रूर देखिए। आप इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग कर रहे हो, आप ऑप्शन और ऑप्शन एंड फ्यूचर तो हम किसी को भी रिकमेंड नहीं करते कि जब तक आपको एक ठीक ठाक एक्सपीरियंस ना हो जाए आप ऑप्शन की तरफ मत जाइए। उसके बावजूद भी आप कोशिश करिए कि वॉल्यूम्स को थोड़ा सा रीड करिए। वॉल्यूम्स ही जान होती है। जितने भी इंडिकेटर्स होते हैं ना वो सिर्फ दो ही एलिमेंट से मिलकर के बने होते हैं, एक तो प्राइस और दूसरा वॉल्यूम। इसके अलावा और कोई तीसरा एलिमेंट नहीं होता। वॉल्यूम्स को अगर आपने पढ़ लिया, प्राइस को पढ़ना अगर आपको आ गया, आपको किसी भी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट था और जो सेटअप था हमने बहुत अच्छी तरह से बहुत सही से आपको समझाने की कोशिश की। एंड ओवरऑल जो अपना प्रॉफिट था आज का eleven thousand six hundred rupee, eleven thousand sixty rupees का प्रॉफिट था। और अब बात कर लेते हैं उन सभी पांच पॉइंट्स की जिसको स्टार्टिंग में हमने आपसे कहा था कि हम आपको शेयर करेंगे, आपको उसके साथ साझा करेंगे। सभी पॉइंट्स याद रखिएगा और बहुत ज़्यादा ये पॉइंट्स आपकी हेल्प करेंगे। देखिए ये जो पाँच की पाँच हमने यहाँ पर टिप्स लिखी हुई हैं, एक्चुअली ये टिप्स नहीं है, ये कुछ ट्रेडिंग मिस्टेक्स हैं जो कि हर एक ट्रेडर को अवॉइड करनी चाहिए अगर आप फर्स्ट स्टेज या फिर सेकंड स्टेज पर भी हैं। आपको ये पांचों की पांचों मिस्टेक्स को अवॉइड करना होगा। सबसे पहला जो कि एक स्टार्टिंग का ट्रेडर हमेशा वो क्या सोचता है कि टिप्स के पीछे भागेगा। वो सोचता है कि कोई जो कि टिप्स वगैरह देते हों या कई सारी कंपनीज़ के कॉल आते हैं कि सर आप हमारे साथ काम करिए, हम आपको दो दिन में आपका पैसा डबल कर देंगे, एक हफ्ते में आपका पैसा डबल कर देंगे। एक्चुअली ऐसा कुछ नहीं होता। दूसरे टाइप के जो ट्रेडर्स होते हैं उनको क्या लगता है कि मेरे पास टाइम नहीं है या हमें आता नहीं है। सबसे पहले या फिर एक काम करते हैं, कोशिश करते हैं कि सबसे पहले टिप्स से हम पैसे कमा लें, उसके बाद में हम सीख लेंगे। बहुत सारे ऐसे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से लोग टिपर के पास जाते हैं, टिप्स के पीछे। लेकिन एक्चुअली क्या होता है ना कि किसी भी टिप्स वाले के पास आप जाइए, भी जो भी आपको टिप दे रहा हो कभी भी वो प्रॉफिट नहीं करवा सकता।
वो भी प्रॉफिट नहीं करवा सकता। और अगर आप अभी तक किसी भी टिप्स से काम किए हों तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा आपने टिप्स वाले से टिप्स वाले से टिप्स लेकर के आपने कितना सारा पैसा बनाया है, ज़रूर बताने की कोशिश कीजिएगा आप हमको। कभी भी किसी टिप के ऊपर आपको ना तो बाइंग करना होगा और ना ही किसी टिप्स के ऊपर सेल करना है। मत कीजिएगा, इसको अवॉइड कर दीजिए, वरना आप कहीं के नहीं रहोगे। बहुत सारा पैसा बर्बाद हो जाता है, बहुत सारा पैसा बर्बाद हो जाएगा और लास्ट में आपके पास कुछ भी नहीं बचता है। इवन अगर आप एक बुक भी खरीदना चाहोगे कि टेक्निकल एनालिसिस की हम बुक पढ़ खरीद करके पढ़ लें, आपके पास उतना पैसा भी नहीं रहता। अवॉइड कर दीजिए अगर आप स्टार्टिंग फेज में हो, इवन आप फर्स्ट और सेकेंड फेज में भी हो तो अवॉइड कर दो, सबसे पहली चीज़। दूसरा ये होता है टेक्निकल एनालिसिस को इग्नोर कर देना, इग्नोरिंग टेक्निकल एनालिसिस। अभी टेक्निकल एनालिसिस को इग्नोर लाइक ऐसा समझा जाता है कि टेक्निकल एनालिसिस एक बहुत हार्ड वर्क होता है, हम टेक्निकल एनालिसिस कर ही नहीं सकते, ऐसा मन में पहले से ही मान के बैठ जाते हैं लोग। वो क्या करते हैं, इंडिकेटर लगा लेंगे, वो आरएसआई लगा लेते हैं, वो डाइवर्जेंस लगा लेंगे, वो तरह तरह के इंडिकेटर्स लाइक बहुत सारे मूविंग एवरेज लगा लिए, ट्वेंटी मूविंग एवरेज लगा लिए, तो इस तरह की मूविंग एवरेजेस वगैरह लगा करके काम करने लगे, क्योंकि उनको लगता है कि टेक्निकल एनालिसिस में कौन जाएगा। टेक्निकल एनालिसिस मतलब सर में दर्द, ऐसा माना जाता है। लेकिन आप मार्केट के अंदर हो, ये मार्केट ईजी नहीं है, यहाँ पर जो भी आता है वो सब के सब प्रॉफिट करने ही आते हैं। तो इस तरह की मार्केट जिसमें सभी लोग प्रॉफिट करने के लिए आते हैं और कोई दो चार पाँच रुपए से काम नहीं हो रहा है, यहाँ पर करोड़ों करोड़ों रुपए का बिजनेस हो रहा है। तो इस तरह की मार्केट में कोई भी चीज़ आपको आसान नहीं मिलेगी, आपको मेहनत करनी होगी। टेक्निकल एनालिसिस को इग्नोर नहीं करना है। आज नहीं तो कल आपको टेक्निकल एनालिसिस पर आना ही होगा, वॉल्यूम्स को पढ़ना ही पड़ेगा, प्राइस को पढ़ना ही पड़ेगा। एक जो थर्ड सबसे बड़ी मिस्टेक होती है आई थिंक, वो होती है क्राउड को फॉलो करना। क्राउड को फॉलो करने का ये तो अक्सर भी हम अपने नॉर्मल वीडियोस में ही बोला करते हैं। अभी आपको स्टॉक्स के बारे में नॉलेज नहीं है, अभी आप हज़ार पाँच सौ रुपये बचा नहीं पा रहे हो, हज़ार रुपये के स्टॉप लॉस आप बचा नहीं पा रहे हो, और आप ऑप्शन ट्रेडिंग स्टार्ट कर देते हो, फ्यूचर ट्रेडिंग स्टार्ट कर देते हो, वहाँ पर दस हज़ार पाँच हज़ार रुपये का रिस्क आप लेने लगते हो। ये कहीं से भी लॉजिकल लगता है क्या? अगर आप पाँच सौ रुपये नहीं बचा पा रहे हो तो क्या ज़रूरी है आप पाँच हज़ार रुपये भी बचा लोगे? वो बर्बाद हो जाएंगे, आपके पाँच हज़ार रुपये भी वेस्ट हो जाएंगे जैसे आप पाँच सौ रुपये वेस्ट कर दोगे, क्योंकि क्राउड वही फॉलो कर रहा है। क्राउड ये आपको दिखाने की कोशिश कर रहा है कि banknifty बहुत अच्छी तरह से या फिर ऑप्शंस बहुत बड़ा आपको प्रॉफिट दे सकता है, निफ्टी बहुत बड़ा प्रॉफिट दे सकती है। ऐसा नहीं है कि ये ख़राब सेगमेंट्स हैं, नहीं, यहाँ पर जितनी भी गाड़ियाँ सब स्पीड से चलती हैं। जब आप इस हद तक इतने अच्छे ड्राइवर बन जाओ कि आप कितनी भी स्पीड्स में गाड़ी चलें आप उसको चला लोगे, आप उसको कंट्रोल कर लोगे, तब वहाँ जाओ। वहाँ डायरेक्ट नहीं पहुँचा जा सकता। आप स्टॉक के ऊपर काम करो, थोड़ा सा समय दो, धीरे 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 करके जैसे जैसे आपका रिस्क बढ़ता चला जाएगा, खुद ब खुद आपको ज़रूरत महसूस होगी, यार चलिए अच्छा अब ऑप्शन की तरफ रुख करते हैं। स्टॉक्स आता नहीं है ट्रेड करना, पाँच सौ रुपये का या हज़ार रुपये का रिस्क आप बचा नहीं पा रहे हो और जा रहे हो आप ऑप्शन ट्रेड करने, क्राउड को फॉलो कर रहे हो, नुकसान के अलावा कुछ नहीं है।
आपको खुद जाना जानना पड़ेगा कि आपका सेगमेंट कौन सा है। हर ट्रेडर नहीं होता है जो banknifty ट्रेड कर लेगा, सभी ट्रेडर्स नहीं होते हैं कि जो क्रूड ऑयल को ट्रेड कर लेंगे, सभी ट्रेडर्स नहीं हैं कि जो करेंसी को भी ट्रेड कर लेंगे। जितने भी ट्रेडर्स हैं सबका अलग अलग अपना व्यू होता है, उनके एक्सपर्टीज होती है वो अलग अलग फील्ड में होती हैं। केवल ऑप्शन थोड़े ना, बहुत से ट्रेडर्स हैं जो कि ऑप्शंस करते ही नहीं, हम ही नहीं करते हैं ऑप्शन। हमारे लिए तो सबसे फेवरेट मेरा स्टॉक है, हम वही काम करते हैं। बहुत से हैं जो कि ना तो स्टॉक करते हैं ना वो ऑप्शंस करते हैं, क्रूड ऑयल वगैरह करते हैं, सिल्वर करते हैं, कुछ हैं कि जो करेंसी पेयर्स में ही काम करते हैं। तो सबकी अपनी अपनी एक्सपर्टीज़ होती है, आपको खुद जानना पड़ेगा कि आपकी एक्सपर्टीज़ क्या है। ये जस्ट ये नहीं कि लेक्चर है चलिए इग्नोर कर दिया, ये बहुत सारी चीज़ें जो कि लाइव मार्केट में काम करते करते अपने एक्सपीरियंस हमने समझी हैं। अगर आप भी लॉस नहीं करना चाह रहे हो, लॉस नहीं करना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो जो चीज़ें हम बोल रहे हैं इसको बहुत अच्छी तरह से ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, बहुत सारा लॉस होने से बच जाएगा आपका। फोर्थ पॉइंट क्या है, risking more than you can afford to lose. आपने ले लिया पाँच हज़ार रुपये का रिस्क, लेकिन आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो, मनी मैनेजमेंट आपके साथ होगा। ये एक स्टॉप लॉस का एरिया है, ये एक एंट्री का पॉइंट है और ये मेरा टारगेट है। हमें इसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है, ना कि हम यहाँ पर पैसा बनाने के लिए आए हैं। शुरुआत में हमें यहाँ पर प्रैक्टिस करनी होगी। जितनी अच्छी से अच्छी आप प्रैक्टिस करोगे उतने ही अच्छे आप ट्रेडर बन करके बाहर निकलोगे मार्केट में। ये अलग नहीं है। अब आपको किसी एक सिस्टम को फॉलो करना है, किसी एक सिस्टम के ऊपर एक्सपर्टीज लेनी, तो आपको क्या करना होगा कि यहाँ से लेकर के इस जोन तक आपका जो टोटल रिस्क है वो पाँच सौ रुपये का है, लेकिन आपकी कैपेसिटी नहीं है पाँच सौ रुपये का रिस्क लेने की, तो आप क्या करोगे, इसको और छोटा करोगे। छोटा करोगे का मतलब ये कि यहाँ पर आप अपनी क्वांटिटीज़ कम कर दोगे, जिससे कि आपका रिस्क पाँच सौ रुपये से हट करके दो सौ रुपये पर आ जाए। या फिर अगर आपकी रिस्क कैपेसिटी पाँच सौ रुपये की है तो आप पाँच हज़ार का रिस्क मत लो, वहाँ पर क्वांटिटीज़ कम कर दो। सेम एनालिसिस, पाँच रुपये का स्टॉप लॉस, पाँच ही रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा आपका और ये आपका टारगेट रहेगा। अब यहाँ पर हज़ार क्वांटिटीज़ आप मत लो, हज़ार इंटू फाइव आप कर दोगे तो फाइव थाउजेंड हो जाएगा। अब आप फाइव थाउजेंड का क्वांटिटीज़ के साथ आप काम करोगे तो क्या है, आप पाँच हज़ार रुपये का लॉस होल्ड नहीं कर पाओगे और आप बीच में ही निकल जाओगे। जैसे क्या हुआ, आपको सिर्फ और सिर्फ लॉस ही हुआ, आपने कुछ सीखा नहीं यहाँ से। और बहुत बार होगा कि जैसे ही आप निकलोगे वैसे ही प्राइस वहाँ से ऊपर चला जाएगा, आपका स्टॉप लॉस भी नहीं लेगा वो और वो ऊपर चला जाएगा। यहाँ पर एक समझने वाली बात क्या है, risking more than you can afford to loss या लूज। पाँच सौ रुपये की अफोर्ड कर सकते हो ट्रेड करने के लिए तो आप पाँच सौ रुपये लो, पाँच सौ रुपये जाएगा तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपकी पाँच सौ रुपये नहीं है, आप दो सौ रुपये को ही अफोर्ड कर सकते हो तो दो ही सौ रुपये लो, दो सौ रुपये जाएगा तो आपको कुछ नुकसान नहीं होगा, जिससे कि क्या होगा कि आपका ट्रेड सेटअप नहीं बिगड़ेगा। आप दो सौ रुपये जाने का वेट करोगे, जब आप इस हद तक आ जाओगे तो आपको धीरे धीरे प्रॉफिट्स होने शुरू हो जाते हैं। लेकिन अब आप अफोर्ड ही नहीं कर पा रहे हो पाँच हज़ार रुपये का लॉस और आपने आपने पाँच हज़ार रुपये का रिस्क ले लिया, नुकसान के अलावा और कुछ नहीं होगा।
बहुत सिंपल सी भाषा में बहुत अच्छी चीज़ हम आपको बता रहे हैं। बहुत सारी कोशिश कीजिए, बहुत मेहनत कीजिए, बहुत सारा आ, समय मार्केट को दीजिए पढ़ने का। टेकिंग टू मैनी पोजीशंस, अब ये क्या होता है, मेरा लॉस हो गया, एक हज़ार रुपये का लॉस हो गया, मान लीजिए छोटे से लेते हैं, एक हज़ार का लॉस हो गया, चलिए एक हज़ार को हम रिकवर करेंगे। अभी वन थाउजेंड के लॉस को रिकवर करने में हमें फिर पंद्रह सौ का लॉस हो गया। अभी पंद्रह सौ रुपये का <laughs> लॉस हम फिर से रिकवर करने के लिए थ्री तीसरा ट्रेड मार दिया। पंद्रह सौ रुपये का लॉस रिकवर होकर के मेरा आ गया सात सौ रुपये, मतलब पंद्रह सौ का लॉस था, अभी आपने सात सौ रुपये रिकवर कर लिए और वो सात सौ रुपये का लॉस हो गया आपका, मतलब सात सौ रुपये आपने रिकवर कर लिए। आप सोचोगे चलो ठीक है सात सौ रुपये तो रिकवर हो गया, अब ये सात सौ और रिकवर कर लेते हैं। बहुत सारे केसेस में क्या होगा, जैसे ही आप सात सौ रिकवर करने जाओगे वो आपका दो हज़ार रुपये के लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, या फिर वो सात सौ रुपये का लॉस अगर आपका रिकवर भी हो गया, क्योंकि आपके पास कोई सिस्टम नहीं है, आपका वो सात सौ रुपये का लॉस भी रिकवर हो गया और आप अब आप जीरो लॉस और जीरो प्रॉफिट में हो। अब आप क्या करोगे, चलो प्रॉफिट में निकलते हैं, लॉस तो रिकवरी हो गया, चलो प्रॉफिट में निकलते हैं। जैसे ही आप प्रॉफिट लेने के लिए जाओगे, मार्केट वहीं से आपका जो भी लॉस था ना उससे ज़्यादा का ही लॉस होगा, दो हज़ार तीन हज़ार के लॉस में आप निकलोगे। बहुत सारी पोजीशंस जब आप लेने चले जाते हो तो मार्केट में एक तरह से बोला जाता है रिवेंज ट्रेडिंग। लॉस हो गया हो गया, बंद करिए सिस्टम, कल भी तो मार्केट ओपन होगी ना, आज की मार्केट आखिरी मार्केट थोड़ी ना है, ये तो बीस साल पहले भी चली थी, बीस साल बाद भी चलेगी और उसके बाद भी चलेगी। तो आज ही आज मैं आपको सारा रिस्क ले लेना हो तो आप लीजिए टू मैनी पोजीशंस, वरना एक या दो ख़त्म। कल ट्रेड करेंगे हम लोग, पूरे दिन देखिए, बैठिए मार्केट में, एनालाइज कीजिए, लाइन्स ड्रॉ कीजिए, पढ़िए उसको। ज़रूरी है कि उसके अंदर हम रियल मनी से ही रिस्क लें। आई थिंक काफ़ी बड़ा वीडियो हो रहा है, यहीं पर हम वीडियोस को अपना ख़त्म करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर रिव्यू दीजिएगा अपना। एंड अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। सो तब तक के लिए thank you, good bye and we will meet again.